Mauganj के BahutiJalPrapat में फंसे दो पर्यटक पाँच सौ मीटर गहरे घाट के नीचे संत से मिलने गए। रात में रास्ता भटके, दस घंटे तक चला रेस्क्यू।
नमस्कार, मैं हूं आपके साथ अंजना और आप देख रहे हैं the Khabardar news. तो चलिए बढ़ते हैं आज की बड़ी खबर की ओर।
मऊगंज जिले की नई गढ़ी थाना अंतर्गत BahutiJalPrapat में पिकनिक मनाने गए दो पर्यटक रात में रास्ता भटक कर फंस गए। रविवार की देर रात तक बाहर नहीं निकलने पर परिजनों समेत पुलिस को सूचना दी। घने जंगल में दो युवकों को मार्ग नहीं मिलने की जानकारी पर NaiGarhiPolice हरकत में आई। मौका मुआयना करने पर पता चला कि दोनों युवक BahutiJalPrapat से एक सौ पचास मीटर नीचे हैं। रात में अंधेरा होने के कारण ऊपर लेकर आना मुश्किल है। ऐसे में पुलिस की चार सदस्यीय टीम रस्से की मदद से नीचे उतरी। दोनों पर्यटकों को खाना पीने का इंतजाम किया गया। फिर रात भर पुलिस दोनों युवकों को अपने साथ में रखी। सोमवार की सुबह साढ़े पाँच बजे उजाला होते ही पुलिस टीम रास्ता खोजकर घाट से ऊपर आई। तब कहीं जाकर NaiGarhiPolice ने राहत की सांस ली है। संत से मिलने गए थे कुटिया। नईगढ़ी थाना प्रभारी निरीक्षक एम पी अहिरवार ने बताया कि गौरव शुक्ला पुत्र राम कुमार शुक्ला अठारह वर्षीय निवासी बिरहा बिझौली थाना हनुमना एवं आयुष तिवारी पुत्र राकेश तिवारी सत्रह वर्षीय निवासी देवरा थाना गढ़ उनतीस अक्टूबर के शाम चार बजे BahutiJalPrapat आए। उनको घाट के नीचे किसी संत महात्मा के मंदिर होने की जानकारी मिली। ऐसे में दोनों जंगल के रास्ते पुजारी की कुटिया तक नीचे उतर गए। संत की बात को नहीं लिया सीरियस। वहां संत से मिले तब तक शाम के सात बज गए। अंधेरा होने पर संत ने कहा कि तत्काल घाट से बाहर जाएं, नहीं रास्ता भटक जाएंगे। दोनों युवक रात नौ बजे तक घाट के बाहर आने का रास्ता खोजते रहे, पर घने जंगल में रास्ता नहीं मिला। ऐसे में दोनों बच्चे डर गए। तुरंत अपने परिजनों को पूरे मामले की जानकारी दी। साथ ही NaiGarhiPolice को अवगत कराया। पुलिस टीम रात दस बजे से एक्टिव हुई। ये जवान उतरे नीचे। टी आई अहिरवार का कहना है कि रात में एस पी वीरेंद्र जैन के आदेश पर आरक्षक वीरभद्र सिंह, आरक्षक मनीष पांडे, द्वितीय बटालियन ग्वालियर एस ए एफ के प्रधान आरक्षक रामसेवक गोस्वामी और विशंभर सिंह को घाट के नीचे भेजा गया। दोनों पर्यटक न डरें। ऐसे में जनरेटर से रात में घाट पर उजाला किया गया। टॉर्च और रस्सा की मदद से टीम खाना पीना कराई। फिर सुबह सभी साथ में बाहर आए।
अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।